हाई गाईज, वेलकम टू माई विमला दिवी यूट्यूब चैनल में आज हम आपको बताएंगे अंग इस्पूरन या अंग फड़कने का और सुबासुब फल सामान्यत है पुर्षों का दाया अंग और इस्तरियों का बाया अंग फड़कना सुब माना जाता है यदि मस्तक फड़कना इस्तरि और पुरुस दोनों का ही सुब माना जाता है वही दोनों का आख का फड़कना प्रिये दर्शन को दर्शाता है वही इस्तरि का दाया अंग और पुरुस का बाया अंग फड़कने पर असुब फल होता है इसके लिए यथा सकती कुछ दान करना आवशक होता है तोनों का ही यदि होट का इस्पूरण हो तो मिश्ठान भोजन को मिलने के संकेत है यदि आपका नीचे का होट फड़कता है तो प्रिय मिनल को दर्शाता है नेत्र के समीव के जगहे का फड़कना प्रिय समागम को दर्शाता है यदि नाक के अगरभाग का फड़कना कहीं जाने के संकेत करता है कंदे का फड़कना द्रव्य लाब को दर्शाता है नाभी का पड़कना इस तरी को कष्ट या पेड़तर्द जैसी समुस्या आने का संकेत करता है विर्दी के जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें इस चैनल को कमेंट करें शेयर करें पैल आइकन को दबाएं धन्यवाद